नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है ताइवान और भारत के बीच से निकलकर। दरअसल भारत और ताइवान तैयारी कर रहे हैं एक बहुत बड़ा बम फोड़ने की, और ये बम जब फूटेगा ना तो इसकी गूंज बीजिंग में बैठी सत्ताधारी पार्टी कम्युनिस्ट पार्टी और उसके प्रमुख शी जिनपिंग की कुर्सी तक भी हिला सकता है। और इसको लेकर चीन इतना घबराया हुआ है कि उसने अभी से भारत को धमकियां देना शुरू कर दिया है। क्या धमकियां दी हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, साथ ही बताऊंगा कि ये बम आखिर में है क्या। और भारत और ताइवान ने आपको बता दूं कि इस बम को लेकर बातचीत बहुत ही एडवांस स्टेज में है, दोनों देशों के बीच बातचीत जारी है और इसी वजह से चीन बहुत ज़्यादा घबराया हुआ है। तो चलिए वीडियो को अपने हम शुरू कर लेते हैं और मैं आपको सारी चीज़ें डिटेल से बताने वाला हूं, तो मेरे साथ आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलती है पर डे तीन वीडियो डिफेंस, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस से रिलेटेड। चलिए वीडियो को अपने शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि भारत और चीन के बीच बहुत ज़्यादा तनाव बढ़ा है और ये तनाव ना सिर्फ भारत चीन के बीच में है बल्कि ताइवान और चीन के बीच में भी है। तो ऐसे में भारत और ताइवान का नज़दीक आना स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि दुश्मन का दुश्मन आपका दोस्त होता है और दोनों देश आज की तारीख में चीन से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो ऐसे में दोनों देश मिलकर कुछ बहुत बड़ी तैयारी कर रहे हैं। दरअसल भारत और ताइवान एक trade deal पर बात कर रहे हैं और इस trade deal से फ़ायदा ये होगा कि भारत में तो इन्वेस्टमेंट आएगा और ताइवान को रिकॉग्निशन मिलेगी। और आपको बता दूं कि डील बहुत ज़्यादा बड़ी होने वाली है, इसमें हर चीज़ को एक्सपेक्ट को इंक्लूड किया जाएगा और दोनों देशों के बीच बातचीत जारी है। जी हाँ, पिछले कुछ दिनों से बहुत ही गुप्त तरीके से बातचीत हुई थी, लेकिन अब इसकी डिटेल निकलकर सामने आनी शुरू हो गई है। दरअसल भारत ताइवान से चाहता है कि भारत के अंदर ताइवान का इन्वेस्टमेंट तेजी से बढ़े और करीबन 100 अरब डॉलर इन्वेस्ट करे ताइवान भारत के अंदर अन-, अगले आने वाले पाँच सालों के अंदर में। और साथ ही भारत के अंदर जो बड़ी-बड़ी ताइवान की दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनियां हैं वो भारत में फैक्ट्रियां लगानी शुरू कर दें। ये आपको बताऊं कि फॉक्सकॉन एक ताइवान की बहुत बड़ी दिग्गज कंपनी है जो मतलब कि एप्पल के लिए भी मोबाइल तैयार करती है, यानी कि एप्पल जो मोबाइल बेचता है या फिर आप लैपटॉप खरीदते हैं, सब कुछ खरीदते हैं उसके, वो सब के सब फॉक्सकॉन ही बनाता है। तो ताइवान को भी चाहिए था कि वो चीन को झटका दे, तो उसकी जो फॉक्सकॉन की फैक्ट्रियां हैं वो बहुत सारी चीन के अंदर भी है। तो भारत चाहता है कि वो फैक्ट्रियां शिफ्ट होकर ताइवान की मदद से भारत में आ जाएं और भारत में तेजी से रोजगार भी बढ़े। ऐसे में ताइवान भी भारत से कुछ उम्मीद कर रखता है इसके बदले में, और वो उम्मीद है रिकॉग्निशन की। ताइवान चाहता है कि भारत ताइवान को और ज़्यादा सपोर्ट करे, और ज़्यादा रिकॉग्निशन दिलवाए और खुद अपने स्तर पर भी ताइवान को चीन के खिलाफ मजबूत बनाने में साथ दे। तो ये भी एक दोनों देशों को इससे बहुत बड़ा बेनिफिट होने वाला है। लेकिन चीन इससे बौखलाया हुआ है, क्योंकि चीन को पता है कि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी भारत है और भारत अगर ताइवान के साथ में कुछ भी डील करता है तो इसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया पर निश्चित तौर पर पड़ेगा। और ताइवान भी यही चाहता है और साथ ही भारत को भी एक मौका मिल जाएगा चीन के ऊपर प्रेशर बढ़ाने को और साथ ही ये भी कहने को कि चीन अपनी सेना को पीछे हटाए, वरना भारत ताइवान कार्ड खेलने से एक क्षण भी पीछे नहीं हटने वाला। और इससे चीन इस हद तक बौखलाया हुआ है कि उसने भारत को धमकी दी है कि तत्काल भारत पीछे हटे और कोई भी ट्रेड जो डील है वो ताइवान के साथ ना करे और साथ ही वन चाइना पॉलिसी का सम्मान करे। यानी कि चीन बौखलाया हुआ है पूरी तरीके से। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि जितना आपका दुश्मन बौखलाया हुआ है, परेशान है, समझिए आपकी रणनीति उतनी ही ज़्यादा कारगर और उतनी ज़्यादा शार्प है। आपका क्या मानना है इस पर कमेंट कर जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ऐसी बहुत सारी defence, foreign policy और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो के लिए। Thank you for watching video.